Hello family, Kanha kali food blog में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर आप सभी को हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, इससे हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस रेसिपी को। रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सिंग बॉल और फिर इसमें हम डालेंगे चार उबले हुए आलू। आप आलू का मेज़रमेंट अपने हिसाब से रखिएगा, जितना आपको कम या ज़्यादा बनाना हो। फिर इन आलूओं को हम मैसर की मदद से बिल्कुल अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। तो आलू यहाँ पे हमारा मैश हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी सब्जियाँ। सब्जियों में हमने लिया है एक बड़े साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर, एक बड़े साइज की बारीक कटी हुई प्याज। तो सब्जियाँ आप अपने मनपसंद की डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो। अब इस रेसिपी को थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच साबुत धनिया। फिर हमने यहाँ पर लिया है दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च का टेस्ट आप अपने हिसाब से रखें, क्योंकि पहले भी इसमें लाल मिर्च पाउडर पड़ा हुआ है। फिर इसमें हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद फिर इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे एक कप चने की पत्ती को बारीक कट करके। हमने पत्ती को पहले से अच्छे से धुलकर और इसे बारीक कट करके लिया है। आपके पास अगर चने की पत्ती नहीं है तो आप यहाँ पर पालक की पत्ती या फिर पत्ता गोभी की पत्ती को भी बारीक कट करके ले सकते हैं। फिर इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे चार बड़े चम्मच बेसन और ठीक इसी के मेज़रमेंट में हम इसी के साथ डाल देंगे चार बड़े चम्मच गेहूं का आटा। गेहूं के आटे को और बेसन को जब आप चने की पत्ती के साथ मिक्स करके इस रेसिपी को बनाएंगे ना, तो ये रेसिपी सच बताएं खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगी। और बनाने का तरीका तो आप देख ही रहे हो, बनाने में कितना ज़्यादा आसान है। तो इन दोनों को हम चने की पत्ती के साथ बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमने यहाँ पर इसे बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद हमने इसका बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। डो को अब हम साइड में रखेंगे और अपने हाथों पर लगा लेंगे थोड़ा सा तेल। तेल लगाने के बाद इस मिश्रण से हम थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और अपने हाथों पर राउंड करेंगे और इसे बिल्कुल इस तरह से टिक्की का शेप दे देंगे।
तो अब इस टिक्की को हम एक प्लेट में रखते जाएंगे। तो यहाँ पर हमने सारी टिक्कियों को बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम लेंगे पैन और उसे गैस पर रखेंगे और हम इसमें डाल देंगे तेल। तो यहाँ पर इस रेसिपी को हम डीप फ्राई कर रहे हैं। अगर आप कम तेल खाना पसंद करते हैं तो आप इस रेसिपी को सेलो फ्राई कर सकते हैं। तो इसके लिए हम पैन में तेल ले लेंगे। तेल को बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म हो जाने देंगे। तो तेल यहाँ पे हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक एक टिक्की को डालकर अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल डार्क ब्राउन होने तक। और गैस का फ्लेम हम यहाँ पर लो टू मीडियम पर रखेंगे, हाई पर बिल्कुल मत रखिएगा, नहीं तो टिक्की आपकी ऊपर से जल जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो इसे हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर टिक्की हमारी नीचे की तरफ से अच्छी तरह से सिक चुकी है, आप देख सकते हैं। अब इसे हम पलट देंगे और ऊपर की तरफ से भी इसे हम अच्छी तरह सेक लेंगे। तो यहाँ पर हमारी ये टिक्कियाँ अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी हैं। तो अब इसे हम निकाल लेंगे और किसी प्लेट में रख लेंगे और ठीक इसी तरह से हम बाकी की बची टिक्कियों को भी हम सेक लेंगे। फाइनली यहाँ पर हमारी चने की पत्ती और हरी भरी सब्जियों से मिक्स बनी ये रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो हमने यहाँ पर इसे टोमेटो सॉस के साथ सर्व किया है। आप इसे चिली सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।